मोहन योग केंद्र में आप सबका स्वागत करते हुए आज मैं आपको कमर दर्द के लिए कम्प्लिट योगासन जिसमें कमर, पीट, मेरुदर्ण, स्लिप डिस्क, इत्यादी सभी समस्याओं का कैसे हम समधान करेंगे उसके लिए यहा कि निरंतर अभ्यास हमारे यहाँ चल रहा है और आपको आज के अभ्यास को देखना है और यह आपके लिए बहुत लभगारी बिडियो होने वाला है बिडियो को अन्टक देखिएगा और इसमें तीन इस्टेप में बताने वाला हूँ तो देखिए करना क्या है कि यादि आप कमर दर से परिसान है, सिलिप डिस्क हो चुका है या कमर के नस में कहीं पर खिचा हो गया है, दब गया है, वो सब का सब इसे ठीक होता है, तो आपको पीठ केवल जमीन पर लेट जाना है, लेटने के बाद अब दोनों हाथ को ठीक कंधे के समनां तर खोल दीजिए, हैला दीजिए इस परकार से, और दोनों पैर को मोड़िये आगे से, मोड़ने के बाद सास को देखेंगे कैसे हाथ की स्तिती बनी हुई है, बिलकुल कंधे के बराबर दोनों हाथ फैला हुआ है, और यहाँ पर दोनों पैरों को हम मोड़ मोड़ने के बाद दोनों एडिया और उमठे आपस में सटे हुए है, अब यहाँ पर आ करके करना क्या है, सबसे पहले इसका नाम जान ले, यह कौन सा आसन है, यह मरकट आसन है, मरकट आसन का यह पहला स्टेप है, अब पूरा पीठ कमर से लेकर के माथा तक जमीन में टच किया हुआ है, अब देखे का करेंगे, कि सांस को भरते हुए, पैर को दाहिनी तरफ और गरदन को बाई तरफ मरूडेंगे, सांस भरते हुए, पैर को दाहिनी तरफ और गरदन बाई तरफ, यही पर थोड़ा सा होल करते हैं, एक दो सेकेंड, और फिर सांस को छोड़ते पायर को बीच में लाएंगे बहुत अच्छा फिर सास को भरते हुए अब दूसरी तरफ पायर बाई तरफ गरदन दाई तरफ अब यहाँ देखे साधानी क्या परतनी है यहाँ आदर्स इस्थिती बना करके जब अभ्यास करेंगे तो घर बैठे आप कमर की समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं मैं तो देख करके दंग रहता हूं कि लोग परिसान हो जाते हैं हतास हो जाते हैं निरास हो जाते हैं और अभी मैं एक वेक्ति को देखा कि वो छट पर से गीर गए थे और कमर उनकी तूड़ गए और बहुत ततकाल अप्रेशन कर दिया गया वो बेचारे एक्सपायर कर गए आठ से दस दिन हो इससे बचना है और आप इन सारे चीजों को अभ्यास करके अपने जिन्दगी को सगुसर बनाया रख सकते हैं पुना सास को छोड़ते विए पायर को बीच में लाएंगे बहुत अच्छा फिर सास को भरते विए दूसरी तरब साधानी के साथ करना है जोर जबरदस्ती नहीं करना है आपको क्योंकि कमर का दो दर्द है स्लिप डिस्क है मेरुदंड की जो समस्या है स्पाइन की जो समस्या है यह देश में बहुत तेजी से उभर के सामने आ रहा है और इसके बहुत सारे कारण भी हो सकते हैं बहुत देर तक खड़ा रहना बहुत देर तक बैठे रहना और बहुत देर तक आगे जुक करके काम करना जर्क में आपको ज्यादा देर तक मोटर साइगी चलाना बस ट्रक चलाना ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं या कहीं आप सोने में कहीं गरबड़ी कर दिये आपके सोने के पोस्चर में गरबड़ी ह तो इसारी समस्य आ सकती है, अब सिधे पयर को सांस को समयने करते हुए पयर को बीच में लाएंगे, अब रूख जाएंगे थोड़ा, पयर को पसार देंगे, यह पहला स्टेप है, थोड़ा सा दो चार बार सांस लेके हलका सा इसे विश्राम लेंगे, काफी सुन्दर अव्य दूसरे स्टेप की तरह बढ़ेंगे, अब देखे क्या करना है, कि दोनों पैरों को मोड़िये, और पैरों में लगबाग बेड़ फीट की दूरी बनाईए, बहुत सुन्दर अब्यास, देखे दूरी इतना बनाना है, हाथ की स्थिती, वैसे हाथेली को आप जमीन की हाथ, बहुत सुन्दर, अब यहाँ देखे क्या करना है, अब मरकट आसन का दूसरा स्टेप हम लेने वाले हैं, अब इसमें भी बहुत साधारी के साथ, सांस को भरते हुए, दोनों पैर को दाहिनी तरफ गिराईए, गर्दन बाहिन तरफ, यानि दाहिना पैर भी जमीन प तो दोनों घुटना अलग-अलग जमीन पर है, लेकिन शुरुवाती दोर में दिखरेंगे, तो क्या करेंगे कि एक पैर पर एड़ी पर दूसरा घुटना चढ़ा करके थोड़ा दिखा देगे, यह जब सुरू-सुरू आप करेंगे, तो आपको इतना स्टेचिंग नहीं कर सकते हैं, अब इसको जब करते-करते आदत हो जाएगी, कमर दर्द में रहत मिलेगी, और जब अभ्यास बढ़ियां से होने लगेगा, तो फैला करके दिखा देगे, दोनों फैला यह दिखे, यह इस परकार का एदम शकीक और सुन्दर अभ्यास लाजबाव अभ्यास है अब पुना सास को छोड़ते हुए, दोनों पैरों को भीच में लाएंगे, और सास को भरते हुए, अब पैर को दुसरी तरफ, गर्दन हमारा दुसरी तरफ, बहुत सुन्दर, आराम-ाराम से करना है, एक-एक स्टेप आपके लिए बरदान साबित होने वाला है, यह मैं आ कि इसका इस्तेमाल करके आप जहां हैं, जिस परिस्तिती में हैं, आप अपने कमर को बचा सकते हैं, मेरुदंड को स्वस्त बना सकते हैं, कहा क्या है कि जिस व्यक्ति का मेरुदंड खराब हो जाए, तूट जाए, बिमार पढ़ जाए, अस्वस्त हो जाए, उस व्यक्ति क मैं और करके इसके अगले स्टेप की तरफ में बढ़ूँगा अपना सांस को भरते हुए पैर को दूसरी तरफ और गर्दन दूसरी तरफ बहुत खुबसूरत अभ्यास कि मैं हर अंगिल से दिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि कैसे इसमें लेटना होता है एक दम सुंदर साभ्यास उपर से मैं दे वीडियो बनाओ तस्वीर लो तो इस प्रकार आकृती बनती हुए देखती है ये हमारे पुर्वजों के द्वारा लाखो करोडो वर्स पहले ये सारे आसनों का अविस्कार हो चुका था क्योंकि सारे आसन किसी ना किसी जीव जनतूं से लिये गए है और यहां जो आसन है मरकाट आसन ये बंदर से लिया गया है तो आईए अब पुना इसको सांस को छोड़ते हुए पैर को बीच में लाएंगे और एक बार पैर को दूसरी तरफ ले जाएंगे अराम अराम से जिस्तना धीरे धीरे यहां किया जा रहा है उतना ही धीरे धीरे करिएगा कोई घबडाहट लेने की हरवडी लेने की असकता न ही है और आप क्या करेंगे कि होलिंग टाइम को पढ़ा सकते हैं जैसे हमने पैर को गिरा दिया तो शुरू में पांच सेकेंड वर्ण टू थ्री पोर वाइव सिक्स या इसे दस सेकेंड तक विस सेकेंड तक भी आप होल्ड कर सकते हैं विसेश लाव लेने के लिए लेकिन सुरुवाती दोर में आपको बहुत देर तक होल्ड नहीं करना है आप पस पैर को बाये दाएं अराम अराम से करते रहिएगा फिर धीरे नसे धिली होने लगेंगी कमर दर्द में रहात मिलने लगेगा पहले से अच्छा फिल करेंगे तो आप होल्डिंग टाइम को पांच सेकेंड से लेकर के तीस सेकेंड तक याने याधे मिनट तक जरूर कर सकते हैं अब पैर को सीधे बीच में लाएंगे सांस को छोड़ते हुए पैर को पसार लेंगे और थोड़ा सा हलका आख बंद करके बिसराम कर लेंगे बहुत खुब सुरत बिसराम करने का तरीका बड़ा संदार है और इसमें दोजार बार दस बार सांस लेंगे भरेंगे और सरीर में कहीं परी थोड़ा खिचाव हुआ है कि स्ट्रेचिंग हुई हो तो धीरे-धीरे ओ रिलेक्स हो जाता है अब देखिए मरकट आसंता हम लो देखिए मोहन योग चैनल को सब्सक्राइब लाइब कमेंट्स और सेर जरूर करिए और बिना ताम जाम के बिना बिना कोई समय गवाय हुए आप अपने कमर की समस्या को घर बैठे ठीक कर सकते हैं लेकिन भईया आपको इसे तीन बार जरूर करना चाहिए यदि बीमारी से गरिस्तन हैं सुबा दोपार साम दस-दस मिनटी करिए वो चलेगा अब देखिए क्या करेंगे कि हाथ क्या करती आप देखी रहे हैं एक दम बिल्कुल सीधा-सीधा कंधे के बराबर और अब हम दाहिना पर को उठाएंगे और बाय हाथ से पकड़ करके सीधा करेंगे दीर दिद्वीन में गिधा देंगे निचे की तरफ हम और को खीच देंगी पायर और आत करेंगे परना निचे वाला पर थिख सीधा कर दोई ये देखे आकर्ती बन रहे है ये पैर की ये सरीर की आकर्ती बन रहे है इसी आकर्ती में आपको भी पोज बनाना है ये मरकट आसन का तीसरा और अत्यनत लावकारी आप पोज है थोड़ा सा विश्राम भी कर सकते हैं एक दो सेकेंड इसमें रुख भी सकते हैं नहीं तो तु दूसरे पैर को उठाकर दूसरे हाथ में इसे देंगे कैसा भी कमर का दर्द हो कितना भी पुराना हो आपको सुबह दो पहर साम जैसे आउसदी लेते खुराक के हिसाब से तो यह योग जो थेरेपी है योग जो ट्रीटमेंट है आप इसका बहुत सुन्दर देखिए हलका सा पैर को और उपर उठा लेंगे और पैर खीचे उपर की तरफ धीरे धीरे हाँ बहुत सुन्दर देखिए इस प्रकार क्याकरती बन गई और इसे में नीचे वाला पैर को सिधा कर देंगे स्ट्रेच खीच देंगे और गर्दन को दूसरे दिशा में जुका करके रखेंगे अब देखेंगे आपका दोनों कंधा जमीन पर है और उसके ठीक जैसे जैसे नीचे जाएंगे तो हमारा मेरुदन मरुड़ खाता हुआ और नीचे से पैर को हम सिधे दूसरे दिशा में ले जा करके और दूसरे हाँ से पकड़ करके खीच देते हैं फिर पैर को सिधा करें और एक एक बार और इस अभ्यास को करके हम इस अभ्यास को भी राम देंगे बहुत सुन्दर अभ्यास आपने वीडियो को देखा है और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करें लाइक करें कमेंट्स करें एक बार पुना पैर को उठाईए और दूसरे हथेली में दे दीजिए एक दम सुन्दर इससे देखिए कमर दर्थ के साथ साथ किसी बैक्ति का पेट निकल रहा है किसी बैक्ति का किड्नी खराब हो रहा है किसी बैक्ति का लिवर खराब हो रहा है तो उनके लिए भी जवर्दस्त है आसन यानि एक साथ मोटापा भी चला जाएगा एक सा आतापका कमरपतला हो रहा है आपकी सरीर की आकरती बढ़िया बन रही है आप देखने में श्माट लगेंगे आप देखने में सुन्दर लगेंगे और इसको करने से आपके पीठ के दर्द सारी समस्याओं का जो जड़ है वो दूर होगा तो आईए इस अभिहास को रोकते और माया पर उठाएंगे दाहिने पर पकड़ करके बहुत सुन्दर अभियास बहुत सुन्दर अभियास आप करके देखिए आप से हो रहा है कि नहीं हो रहा है क्योंकि इस आकरती को करने के लिए थोड़ा सा धैर रखना पड़ेगा थोड़ा समय देना पड़ेगा और न बहुत सुन्दर आसन है यह बुढ़ापा को रोका जा सकता है उसे दूर नहीं किया जा सकता है क्योंकि सरीर में बचपन, इसोरा वस्ता, जवानी, बुढ़ापा और जरजर होकर के सरीर निटी को प्राप्त जिन जरूर होगा इसलिए जब जन मिलिये हैं तो प्रभु से कामنا हम लो करें कि यह प्रभु स्वस्त सरीर सो बरस तक कम से कम, हम जी सकें ऐसी कामना करते होँए, आप सबका भी कमर ठीक हो, आप सबका भी दर्द ठीक हो, और आप भी सो साल तक जीएं और हम सब मिल करके आनद उठाएं, तो आ यह हलका सा सवासन के स्थिति में आ जाते हैं थोड़ा सा विश्राम लेते हैं और इस प्रकार से लेट करके मन को एक जगा ठिका करके सुर्य देवता पर या चंदर देवता पर या जो कुछ भी आपको अच्छा लगे वहां मन को लगा दीजिए ध्यान लगा दीजिए और ध चरीर जब रिलाक्स हो जाए तो इस आवस्था में आप बाहे करवठों करके बैट करके विश्राम ले लेंगे धन्यबाद